Hello students, हमारा chapter number 3 चल रहा था जैविकास का आनवानसिक आधार, ठीक है, और उसमें हमने एक topic पढ़ा था, आनवानसिक सामेता, ठीक है, हमने topic पढ़ा था आनवानसिक सामेता, क्या होता है आनवानसिक सामेता? देखो आनवानसिक सामेता का जो नियम है ये दो वैग्यानिकों ने दिया था एक तो हार्डी और एक बाइनवर्ग हार्डी कहां के थे भईया ब्रिटेन के थे और बाइनवर्ग कहां के थे जर्मनी के थे दोनों ने मिलकर आनुवानसिक सामेता का सिध्धान्त दिया था जो हमने पढ़ लिया था और इस सिध्धान्त क्या था इस सिध्धान्त यह था कि जब कोई भी एक समस्टी जो होती है जैसे कि यह कोई भी समस्टी है और इस समस्टी के अंदर उत्परिवर्तन उत्परिवर्तन प्राकर्तिक वरण और जीन विनी में की गटनाएं यदि नहीं होती है ये एक समस्टी है समस्टी में क्या है जीव निवास करते हैं ठीक है और इस पूरी की पूरी समस्टी में उत्परिवर्तन, प्राकर्टिक वरन और जीन विनी में की यदि घटना नहीं होती है तो इस समस्थी में यह जो जीव है यह बिल्कुल फ्री ओकर मुक्त रूप से क्या गरते हैं परजनन करते हैं और जब यह परजनन करते हैं तो इनसे जो संतान उत्पन होती है उन संतानों की जीनी संदचना जो होती है वो हमेशा सामे की स्थती में रहती है मतलगी बदलती नहीं है किसमें रहती हमेशा सामे की स्थती में रहती है बदलती नहीं है ठीक है ये था आनुवानसिक सामेता का नियम यहनि कि यदि उत्परिवर्तन होगा तो विबिनेता उत्पन होगी प्राकर्तिक वर्ण होगा तो विबिनेता उत्पन होगी जीन विनी में होगा तो विबिनेता उत्पन होगी यदि तीनों के तीनों कारक इस समस्ती से अटा दी जाएं इसमें नहीं हो तो जीव क्या करता ह बिलकुल फ्री होकर परजिनन करता है सौतनतरुप से उसे संतान उत्पनों गी और उसकी जीनिस अंपरचना जो है संतान की डेगी सामे की स्थती में रहेगी ये शिद्धान था आनुवान्सिक सामेता का ठीक है उसके बाद हम आरा टोपिक है आज आनुवान्सिक सामेता को प्रभावित करने वाले कारक और इसमें नमबर एक पर आता है भाईया उत्परिवर्तन क्या होता है उत्परिवर्तन देखो एक सबद में इसके दी परिवासा बताएं उत्परिवर्तन का मतलब होता है जिवों के आनुवान्सिक पधार्त में होने वाला परिवर्तन किसमें आनुवान्सिक पधार्त में जिवों के आनुवान्सिक की पधार्त में होने वाला परिवर्तन उत्परिवर्तन कहलाता है या फिर हम दूसरे सबदों में ऐसे भी बोल सकते हैं जीव के सरीर में होने वाले ऐसे आनुवान्सिक परिवर्तन जिसके कारण जीव के लक्सन प्रेरूप अनुपात वे जीन प्रेरूप अनुपात क्या हो जाते हैं वाया बदल जाते हैं क्या कहलाता है उत्परिवर्तन के कारण जीव की जीनी संदचना क्या होती है बदलती है जीव की जीनी संदचना बदलती है जिसकी कारण आनुवान्सिक सामें जो है वो भी क्या हो जाता है बदल जाता है और जब आनुवान्सिक सामें बदल जाता है इसका मतलब की आनुवान्सिक सामें सामें तामें नहीं रहता है convert हो गया है change हो गया है आनुवानसिक सामें कब होता है जब उसके अंदर किसी भी प्रकार की भाई कारक जो मतलब की विबिनेताई उत्पन करते हैं वो सबी यदियन उपस्थित होते हैं तो जीव क्या करते हैं परजिनन करते हैं सौतंतर रूप से और उनसे उत्पन होने वाल इसके बाद नंबर दो वर्णात्मक परजनन वर्णात्मक परजनन देखो क्या होता है यदि किसी समस्थि में परजनन जो होता है वो मतलब की मुक्त रूप से ना हो मुक्त रूप से नहोकर क्या होता है वर्नात्मक रूप से होता है मतलग कि चेन करकर के होता है यदि किसी समस्थे में परजनन की ग्रिया मुक्त रूप से नहोकर कैसे होती वर्नात्मक रूप से नहीं कि चेन करकर होती है तो आनुआनसिक सामें बैया क्या होगा डेफिनेटली क्या होगा परिवर्तित होगा ठीक है क्योंकि वर्णात्मक परजनन में एक जीव जो होते हैं जैसे कि ए है यह किसके साथ क्या करेगा परजनन एक के साथ ही करेगा जैसे कि यह समस्थी है और समस्थी में क्या होते हैं जीव होते हैं A, capital A, small a, capital V, small w, ठीक है? और यह क्या करते हैं? मुक्तरूप से परजनन करते है, जब तो आनवानसिक साम में क्या रहता है? बना रहता है, लेकिन यदि कोई एक जीव, एक विसेश जीव की साथ ही क्या करता है, परजनन की किरिया करता है, तो आनुवानसिक साम में क्या हो जाएगा बदल जाएगा देखो यदि किसी समस्टी में समझीनी परभावी समझीनी परभावी समझीनी का मतलग समान एलिल वाले परभावी का मतलग capital ये मान के चलो ये एक हो गया बईया वि समझीनी परभावी समझीनी ये एक समस्टी में तीन परखार की जीव क्या करतें न्युवास करतें और ये वाला जब है ये सिर्फ इसी के साथ में क्या करेगा मतलग कि विसेश इसके साथ में क्या करेगा परजनन की क्रिया करेगा तो दीरे दीरे इनकी संक्या क्या होती जाएगी समस्ति में भड़ती जाएगी और इनकी क्या होती जाएगी कम होती जाएगी जिसके कालना अनुवान सिक्सा में बदल जाता है ठीक है तो नंबर दो क्या हो गया वर्णात मक्ट परजनन नमबर तीन नमबर तीन पर आता है समस्टी का आगार समस्टी का आगार देखो समस्टी का आगार जितना ज्यादा बड़ा होगा समस्टी का आगार जितना ज्यादा बड़ा होगा समस्टी में मुक्त परजनन उतना ही ज्यादा होगा लेकिन समस्टी का आगार यदि छोटा है तो उसमें परजनन कैसा होगा वो होगा वर्णात्मक परजनन कैसा हो कब यह वरणात्मक यह नहीं कि select करकर के chain करकर के और जब मुक्त परजनन होता है तो इनका मतलब कि जो आनुवांसिक सामें हो बना रहता है आनुवांसिक सामें बना रहता है लेकिन यह वरणात्मक परजनन होता है तो आनुवानसिक सामें क्या होता है बदल जाता है ठीक है यनि कि समस्टी का आकार यदि बड़ा है तो मुक्त रूप से परजन मिलेगा यदि समस्टी का आकार छोटा है तो उसमें वरनात्मक परजन होगा जिसके कारण आनुवानसिक सामें परिवर्तित हो जाएगा जैसे कि एक सीके को हम लगबग कि 100 वार क्या गरते हैं उछालते हैं एक सीके को तो उसके अंदर 50% head और 50% tail आने की समभावना होती है लेकिन यदि हम सीके को सिरफ 3-4 त i0 उछालते हैं तो 50% head और 50% tail आने की समभावना नहीं होती है यदि हमने सिख़्िक को चार बर उठाला हो सकता है कि छार बर तैल आ जाए तीन बर तैल आजाए एक बर तैल आए यहां पर इसमें संभावना ही 50-50 परसेंट नहीं होती है लेकिन यदि उसको सूबर उठालेंगे तो 50-50 परसेंट हो सकता है 51 टाइम स्टैल आजाए 49 टाइम हैड आजाए ऐसा होता है नहीं 50-50 होने के संभावना होती है मतलग कि समस्टी का आगार जतना ज्यादा बड़ा होगा मुक्त परजनन उतना ही ज्यादा होगा छोटा होगा वर्णात्मक परजनन होगा जिसके कारण उसमें क्या होगा आनवानसिक सामें परिवर्तित होगा नेक्स्ट नमबर फूर नमबर फूर पर आता है प्राकर्तिक चेयन या पढ़ते आ रहे हो पिछले चैप्टर से भी की परकर्ति केवल उनी जीओं का चेयन करती है जो वातावर्ण के अनुकूल होते हैं और ऐसे जीव जनन करते हैं और अपने संख्या में व्रदी करते हैं अनुकूल जीव वातावर्ण के अनुकूल होने के लिए क्या करते हैं विविनिता उत्पन करता है जिससे लाबधायक विविनिता ये पीड़ी दर पीड़ी वंचानुगात होती है और जीव जो है वो दीरे-दीरे क्या करते जाते हैं व्रदी करते जाते हैं उनके संख्या भढ़ती जाती है हनी कारण विबिनता हैं दीरे-दीरे क्या होती जाती है नस्ट होती जाती है और जीव दीरे-दीरे क्या होती चले जाते है नस्ट जिसके कारण उनका अनुवानसिक सामे भी क्या हो जाता है बदल जाता है नेक्स्ट अम्मर पाँच जीन विनी में जीन विनी में क्या होता है जीन विनी में होता है आर्द सुत्री विभाजन में आर्द सुत्री विभाजन फास्ट की प्रोफिज फर्स्ट की उपवस्था आती है पेकाईटिन पेकाईटिन क्या है उपवस्था इसमें क्या होता है जीन विनी में होता है क्रोसिंग ओवर होता है और इस समय इस अवस्था में जीन जो होते हैं वो क्या होते हैं जीनों का क्या होता है आदान प्रदान होता है जिससे बनने वाली जो संतती होती है उसके अंदर जीनी संदचना क्या हो जाती है बदल जाती है और जब जीनी संदचना बदल जाती है तो उसका आनुवांसिक सामे भी क्या हो जाता है बदल जाता है आनुवानसिक सामें भी बदल जाता है तो ये पांच जो कारक है नमबर एक उत्परिवर्तन प्राकर्तिक वर्णात्म परजनन समस्टी का आकार प्राकर्तिक चेयन और जीन विनिमे ये पांचो के पांचो कारक जो होते हैं वो आनुवानसिक सामे को क्या करते हैं परिवर्तित करते हैं बजलते हैं फिर से देखो आनुवानसिक सामे क्या होता है देखो एक समस्ती है एक बहुत बड़ी समस्ती है समस्ती में जो जीव होते हैं वो बिलकुल क्या रहते हैं फ्री रहते हैं और यदि इस पूरी समस्ती क ये तीनो कंडिशन क्या रहें अनुपर श्थित रहें तीनों के एपांचों को नाम ले सकते हैं। वर्तन वर्णात्मक परजनन समस्टी का आगार वर्णात्मक परजनन और जीन विनी में पांचो की पांचो कंडिशन में बोल सकते हैं यानि कि पांचो के पांचो कारक यदि इस समस्टी में नहीं होते हैं समस्टी में नहीं होने के कारण क्या नहीं होता है विविन्यताय उत उत्पन नहीं होगी जीव सतंतर रूप से परजनन करेंगे उनसे संतान उत्पन होगी उन संतानों की जीनी संदचना जनक के क्या रहेगी बिल्कूल समान रहेगी इसी क्या बोला जाता है आनुवांसिक सामे और इस आनुवांसिक सामे को कौन प्रभावित करता है करते हैं प्रभावित करते हैं